कॉफी विद करण सीजन 8 के लेटेस्ट एपिसोड में जाह्नवी कपूर और खुशी कपूर करण जौहर के शो की मेहमान बनी। चैट शो पर कपूर सिस्टर्स ने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में कई सारी ऐसी बातें शेयर की जो अब तक उनके फैंस को नहीं पता थी। जाह्नवी कपूर और खुशी कपूर उस पल को याद कर इमोशनल हो गई जब उन्होंने अपनी मां श्रीदेवी को खोया था। जाह्नवी और खुशी कहती हैं कि मां की डेथ के बाद उनकी लाइफ में बहुत कुछ बदल चुका है। इस साल खुशी कपूर ने जोया अख्तर की फिल्म दी आर्चीज से एक्टिंग डेब्यू किया। फिल्म डेब्यू के बाद कॉफी विद करण पर भी उनका डेब्यू हो चुका है। शो पर वो अपनी बहन जाह्नवी के साथ ढेर सारी बात शेयर करती नजर आईं। बातचीत के दौरान जाह्नवी कपूर ने बताया कि उनकी मां का निधन पूरे परिवार के लिए एक बड़ा झटका था। जाह्नवी ने यह भी बताया कि कैसे उस मुश्किल घड़ी में उनकी बहन खुशी ने पूरे परिवार को संभाला। उन्होंने कहा कि वो वक्त हमारे परिवार के लिए सबसे मुश्किल वक्त था, जिसमें खुशी ने काफ़ी हिम्मत से काम लिया। मां श्रीदेवी के निधन पर बात करते हुए जाह्नवी कपूर ने कहा कि मुझे याद है कि जब फोन आया तो मैं अपने कमरे में थी। मुझे खुशी के कमरे से रोने की आवाज़ आ रही थी। मैं रोते चिल्लाते उसके कमरे में घुस गई, लेकिन खुशी ने जैसे ही मेरी तरफ देखा रोना बंद कर दिया। इस चीज को मैं कभी नहीं भूल सकती। जाह्नवी कपूर आगे बताती हैं कि मां की डेथ की खबर ने हम सबको तोड़ दिया था। खुशी ने जैसे ही मुझे रोता हुआ देखा, उसने अपने आंसू पोंछे और मेरे पास बैठकर उसने मुझे संभाला। एक वो दिन था और एक आज का दिन है। मैंने कभी खुशी को इस बारे में सोचकर रोता हुआ नहीं देखा। जाह्नवी कहती हैं कि उस दिन के बाद हमारी लाइफ बहुत बदल चुकी है। समय आने पर हम एक दूसरे के लिए बच्चे बन जाते हैं और कभी-कभी एक दूसरे की माँ भी बनना पड़ता है। बता दें कि श्रीदेवी इंडस्ट्री की सबसे खूबसूरत और मशहूर एक्ट्रेसेस में से एक थी। उनका निधन जाह्नवी की पहली फिल्म धड़क की रिलीज से पहले फरवरी 2018 में ही हो गया था। एक बार फिर से बता दें कि कॉफी विद करण सीजन 8 के लेटेस्ट एपिसोड में जाह्नवी कपूर और खुशी कपूर करण जौहर के शो की मेहमान बनी। चैट शो पर कपूर सिस्टर्स ने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में कई सारी ऐसी बातें शेयर की हैं जो अब तक उनके फैंस को नहीं पता। जाह्नवी-खुशी उस पल को याद कर इमोशनल भी हुई जब उन्होंने अपनी मां श्रीदेवी को खोया था। जाह्नवी और खुशी कहती हैं कि मां की डेथ के बाद उनकी लाइफ में बहुत कुछ बदल चुका है। इस साल खुशी कपूर ने जोया अख्तर की फिल्म दी आर्चीज से एक्टिंग डेब्यू किया। फिल्म डेब्यू के बाद कॉफी विद करण पर भी उनका डेब्यू हो चुका है। शो पर वो अपनी बहन जाह्नवी के साथ ढेर सारी बातें शेयर करती नजर आईं। बातचीत के दौरान जाह्नवी ने बताया कि उनकी मां का निधन पूरे परिवार के लिए एक बड़ा झटका था।